हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार College Updates में। तो देखिए, इस वीडियो की डिमांड काफ़ी स्टूडेंट कई दिनों से कर रहे थे, क्योंकि यह डिमांड वाजिब है। इसमें मैं आपको बताऊंगा सोल और रेगुलर, मतलब सोल वर्सेस रेगुलर हम दोनों की फाइट करा रहे हैं। इसमें वैल्यू किसकी अधिक है, ठीक है। तो मतलब सोल कॉलेज की ज़्यादा वैल्यू है या regular college की ज़्यादा वैल्यू है। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारा Telegram चैनल भी ज़रूर ज्वाइन कर ले। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दिया है, ठीक है। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियोस आती रहेगी जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। तो देखिए, पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, सोल और रेगुलर कॉलेजेस ये DelhiUniversity के ही पार्ट है। अगर मैं सोल की बात करूं, जिसको Schoolofopenlearning कहा जाता है, मतलब कि ये एक तरीके का open college है। open college मतलब इसके अंदर आप कॉलेज जाओ या ना जाओ, आपको डिग्री मिल जाती है पेपर देके। बट अगर मैं रेगुलर की बात करूं तो रेगुलर के अंदर जैसे आप क्लासेस लेते थे स्कूल टाइम पे, सेम इसमें ही ऐसी क्लासेस, लेक्चर की क्लासेस होती हैं, इसमें आपको अटेंड करनी होती है, इसमें हाजिरी वगैरह आपको मिलती है, मतलब हाजिरी वगैरह आपकी होती है। बट सोल के अंदर ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। अब बसेस में अगर मैं बात करूं कि सोल और रेगुलर में किसकी वैल्यू अधिक है, तो देखिए पहले चीज़ सोल के अंदर क्या-क्या फैसिलिटी अवेलेबल है वो पहले आप जान लीजिए। सोल पूरी तरीके से ऑनलाइन एडमिशन कराता है, वहीं रेगुलर के जो कॉलेजेस है वो भी पूरी तरीके से ऑनलाइन है और कुछ ऑफलाइन भी है, ठीक है। अगर आपको सोल में एडमिशन ले लेना है तो आपके ट्वेल्थ में चाहे थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स क्यों ना हो, आपको एडमिशन मिल जाएगा। बट वहीं अगर मैं रेगुलर की बात करूँ तो रेगुलर में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको अब एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। पहले क्या था, आपका मेरिट बेस पे एडमिशन होता था, मतलब जो ट्वेल्थ के जो नंबर बनते थे उनकी परसेंटेज के। बट सोल के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, अभी होगा भी नहीं, ठीक है। अब मैं सोल की बात करूँ, सोल के अंदर सब पांच कोर्सेस है, B A programme, B com programme, B A honours English, B A honours political science, B com honours. But regular के अंदर बतेरे कोर्सेस हैं, इसके अंदर हर एक कोर्स मिल जाएगा, एल एल बी मिल जाएगा, बी बी ए, हर एक कोर्स इसके अंदर आपको मिल जाएगा regular college के अंदर, बी एस सी, एम एस सी सब है। अब फैसिलिटी की बात, सोल के अंदर जो क्लासेस होती है वो कंपलसरी नहीं होती, बट भाई रेगुलर के अंदर क्लासेस कंपलसरी होती है। सोल के अंदर कोई असाइनमेंट नहीं बनाया जाता, रेगुलर के अंदर आपको असाइनमेंट बना बनवाए जाते हैं, वाइवा बनवाया जाता है, प्रैक्टिकल होता है। जैसे स्कूल में आपका सब कुछ टोटल वही होता है, यूनिट टेस्ट वगैरह जो होता है वो रेगुलर में होता है, और उनके आपको नंबर एक्स्ट्रा दिए जाते हैं आपके जो ग्रेड कार्ड है, जो आपका स्कोर बढ़ाने के लिए, मतलब इसके अंदर आपको नंबर अच्छे मिल जाते हैं, परसेंटेज आपकी अच्छी बन जाएगी। बट वही मैं सोल की बात करूँ तो सोल के अंदर सिर्फ आपका थ्योरी का पेपर होता है, सेमेस्टर वाइज पेपर होते हैं, जितने नंबर आप पेपर में लिख के लिया होगे उतने ही नंबर आपको मिलेंगे। मतलब इसके अंदर एक्स्ट्रा नंबर लेने के लिए कोई असाइनमेंट, वाइवा वगैरह का कोई सिस्टम इसके अंदर नहीं है, ये चीज़ आप मेंशन कर लेना। दूसरी तीसरी चीज़, सोल के जो मैनेजमेंट है सोल का जो मैनेजमेंट है उसमें काफ़ी कमी है। देखिए मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखिए अगर आप फ़ोन करोगे तो कॉल कोई नहीं उठाएगा, ये सबसे बुरी चीज़ है। मेल करोगे तीन से चार दिन बाद आपको रिप्लाई मिलेगा। बट रेगुलर के अंदर आपको टीचर्स वगैरह आपके खुद के होते हैं, क्योंकि आप जैसे स्कूल में होता है आपके खुद के क्लास टीचर्स होते हैं, उनसे आप कब जब चाहे बात कर सकते हो। बट सोल के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। सोल के लिए आपको north campus, south campus, east campus, जो आपके बताए गए कैंपस है वहाँ जाना पड़ेगा, फिर वहाँ टोकन लेना होगा, अंदर जाके फिर आपकी समस्या रखनी पड़ेगी। कभी कभार तो ऐसा होता है कि वो बताते भी नहीं और भगा देते हैं, ठीक है। बट रेगुलर के अंदर ऐसा नहीं होता, ये चीज़ ऐसी है, ठीक है। अगर मैं एग्जामिनेशन की बात करूं तो दोनों का पेपर सेम आता है, क्वेश्चन पेपर सेम आता है। मतलब कि जिस दिन इसका जिस जिस दिन जो सा पेपर होगा उसी दिन उसका उसी सब्जेक्ट का रेगुलर के अंदर भी पेपर होगा, समझो। रेगुलर के अंदर नाइन्टी प्लस से ज़्यादा कॉलेज है, बट सोल एक खुद का एक अपना ही कॉलेज है, ठीक है। तो DelhiUniversity के ये दोनों पार्ट है और दोनों के पेपर सेम है, टाइमिंग सेम है। और अगर रेगुलर जिस मोड पे एग्ज़ाम कराएगा रेगुलर कॉलेजेस, और उसी मोड पे सोल भी एग्ज़ाम कराएगा। मतलब कि DelhiUniversity डिसाइड करती है कि हम रेगुलर के एग्ज़ाम कब लेंगे और उसी के साथ सोल के एग्ज़ाम होते हैं, दोनों का टाइम टेबल एक है, ठीक है। अब सोल के अंदर आपको बुक्स मिलती हैं, मतलब जब आप एडमिशन ले लेते हो तो सोल के अंदर आपको बुक्स मिलती है। वो अलग बात है कि स्टूडेंट इनको नहीं पढ़ता है, उन्हें लेनी बाहर से नोट्स वगैरह ही है। बट रेगुलर के अंदर बुक्स का सिस्टम नहीं है, आपको लाइब्रेरी से बुक्स परचेस करनी होती है, आप बुक्स लेके आते हो, उन्हें पढ़ते हो, उन्हीं से आप एग्ज़ाम देते हो। बट सोल के अंदर आपको बुक्स मिलती है, ठीक है। अब फीस की मैं बात करूं, जाहिर सी बात है open college है तो फीस चार हज़ार रुपये एक साल की, व तीन साल की आपकी बारह हज़ार में ग्रेजुएशन हो जाती है। बट रेगुलर के अंदर ऐसा नहीं है, रेगुलर के अंदर थोड़ा ज़्यादा फीस लगती है, बीस से तीस हज़ार रुपये regular college में आपके लग जाते हैं पूरी ग्रेजुएशन में, ठीक है। अब अब मैं वैल्यू की बात कर लेता हूँ, मेन चीज़ वैल्यू किसकी अधिक है। अब मैं डिग्री की बात करता हूँ पहले। देखिए सोल से अगर आप ग्रेजुएशन करते हो तो आपको जो डिग्री मिलती है वो दिल्ली विश्वविद्यालय की ही मिलती है, और वहीं regular college से अगर आप ग्रेजुएशन करते हो तो भी आपको डिग्री दिल्ली विश्वविद्यालय की ही मिलती है। फ़र्क बस ये रहता है जब कॉलेज का नाम रहता है वहाँ चेंज रहता है। मतलब कि मान लीजिए अगर आप जैसे सोल से ग्रेजुएशन करते हो तो जहाँ कॉलेज का नाम रहेगा वहाँ लिखा रहेगा Schoolofopenlearning, और वहीं अगर regular college से करते हो तो वहाँ कॉलेज का नाम लिखा रहेगा जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है। जैसे कि मैं अगर उदाहरण दूँ, दौ दौलत राम, माता सुंदरी, अंबेडकर कॉलेज और दयाल सिंह कॉलेज, ये सारे कॉलेज के नाम आपको वहाँ मेंशन रहेंगे कॉलेज नेम में। यही फ़र्क है, मतलब इसी से पता चल जाता है कि आप open college से हो या रेगुलर से हो, फ़र्क इतना ही है। बाकी डिग्री दोनों DelhiUniversity की है, बस परसेंटेज का फ़र्क है। सोल वालों की परसेंटेज थोड़ी कम आ जाती है क्योंकि इसमें सिर्फ थ्योरी थ्योरी होती है, असाइनमेंट नहीं होते। वहीं रेगुलर वालों की परसेंटेज सिक्सटी प्लस भी चली जाती है, कभी कभी मैक्सिमम 85 भी गई है, बट सोल की 55% आ जाए वो भी बहुत है, 50% से ज़्यादा नहीं आ पाती, क्योंकि क्या करें, असाइनमेंट है ही नहीं, थ्योरी में जो लाओगे वही नंबर आपको मिलेंगे, ये फ़र्क है। अब वैल्यू जॉब के लिए, अगर आप जॉब लेने कहीं भी जाओगे तो देखिए जब भी आप किसी कंपनी में या गवर्नमेंट एग्जाम के लिए अप्लाई करोगे तो वहाँ पहले वो देखा करो एलिजिबिलिटी क्या माँगता है। एलिजिबिलिटी अगर वो ये मांग रहा है कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी से जो गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज हो, मतलब ठीक है, मतलब कि उसके द्वारा अंडरटेकिंग हो। तो कुल मिला के सोल की मैं बात करूँ, सोल किसका है? सोल DelhiUniversity का है, और DelhiUniversity एशिया की नंबर वन यूनिवर्सिटी है, सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, इसके अंदर बाहर से स्टूडेंट एनरोल होते हैं। और DelhiUniversity ही जो है वो यूजीसी के अंडर आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट का पार्ट है, तो सोल भी एक सेंट्रल कॉलेज हो गया आपका, ऐसी रेगुलर, ठीक है। तो दोनों की जो डिग्री है वो सेम है, बट फ़र्क बस इतना रहता है, नॉलेज का फ़र्क है। सोल वालों को नॉलेज कम रहती है क्योंकि वो रेगुलर बेसिस पे क्लासेस अटेंड नहीं करते, वहीं रेगुलर वालों को जो नॉलेज रहती है, इन्फॉर्मेशन जो रहती है उन्हें ज़्यादा रहती है क्योंकि उनके लेक्चर रहते हैं, मतलब सब कुछ उनका होता है, तो उनको नॉलेज थोड़ी ज़्यादा होती है। बाकी एक्टिविटी ज़्यादा रहती है, सोल में फेस्ट वगैरह के सिस्टम काफ़ी कम है। बाकी रेगुलर के अंदर इंटर्नशिप मिल जाती है, प्लेसमेंट मिल जाती है वहीं पढ़ते पढ़ते, तो काफ़ी चीज़ रेगुलर के अंदर है। योगा कंपटीशन, कई कंपटीशन, बट सोल के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, होता भी है तो कोई लिमिटेड स्टूडेंट तक ही पहुंच पाता है, ठीक है। तो देखिए ओपन यूनिवर्सिटी सबको पता है, ओपन अगर आप कर रहे हो तो कम पैसों में डिग्री आपको मिल रही है, तो ये फैसिलिटी तो कम मिलेगी, ठीक है। तो वैल्यू की अगर मैं बात करूँ, दोनों की वैल्यू सेम है, फ़र्क बस इतना है इन्फॉर्मेशन की कमी रहती है और परसेंटेज का इशू रहता है। अगर आप सोल से करते हो, अगर आपके पास डिग्री आपके पास DelhiUniversity मिल गई है तो आप कहीं भी जॉब कर सकते हो, आई ए एस भी बन सकते हो, सब बन सकते हो। ऐसा नहीं है कि regular college वाले ही आई ए एस बनते हैं, सोल वाले ही बन सकते हैं। काबिलियत आपके अंदर होनी चाहिए, यूनिवर्सिटी कोई काबिलियत नहीं देती है, ठीक है। यूनिवर्सिटी सिर्फ डिग्री देती है और DelhiUniversity सब डिग्री एक ही छापती है, बस कॉलेज का नाम चेंज रहता है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप सो, ये सोच रहे हैं कि मैं सोल में एडमिशन ले लूँगा तो मेरी कोई इज्जत नहीं रही है, ऐसा कुछ नहीं है। वो अलग बात है कि अगर कोई आपसे कह रहा है कि देखिए मेरा लौंडा तो रेगुलर में पढ़ता है, आपका तो देखिए ओपन में पढ़ा है, तो उनसे ये कहना कि आपका लौंडा जिस कॉलेज में पढ़ता है उसकी जो यूनिवर्सिटी है वही मेरी यू यूनिवर्सिटी है। समझ रहे हो? यूनिवर्सिटी आपकी एक है, DelhiUniversity का कॉलेज का फ़र्क है, उससे आपको क्या मतलब, आपको डिग्री DelhiUniversity की मिल रही है, स्टडी कीजिए, परसेंटेज जो आए अपना जॉब कीजिए, तो दोनों का सेम है, ठीक है। तो मैं आपसे यही कहूँगा, देखिए सोल के अंदर भी पोस्ट ग्रेजुएट होती है बट एंट्रेंस बेस पे, ठीक है। तो वैल्यू किसकी अधिक है? वैल्यू अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो दोनों की इक्वल है। और अगर मैं एक इस पर्सपेक्टिव से देखूं कि सबसे ज़्यादा बेनिफिट किसमें पढ़ने पे होता है, तो वो रेगुलर तो सबको पता है। अगर आपको नॉलेज ज़्यादा चाहिए तो रेगुलर आप जाओगे। रेगुलर क्लासेस का मतलब क्या होता है, जो बच्चा घर में बैठा हुआ है, सोल का बच्चा क्या होता है, जो सोल का स्टूडेंट होता है वो घर में बैठा हुआ है, उसका काम क्या है, वो घर में बैठा हुआ है, उसने एग्ज़ाम एक महीने बाद है, गाइड खोलेगा, किताब खोलेगा, पढ़ेगा, एग्ज़ाम दे के आएगा। बट भाई रेगुलर वाले जैसे एडमिशन हो जाता है वैसे उनकी क्लासेस स्टार्ट हो जाती है, तो नॉलेज उनको ज़्यादा है, समझ रहे हो। तो यही फ़र्क है, बस नॉलेज का फ़र्क है, इन्फॉर्मेशन का फ़र्क है। सीखने को कम मिलता है सोल वालों को, रेगुलर वालों को ज़्यादा मिलता है। फैसिलिटी सोल में कम है, रेगुलर में ज़्यादा है, क्योंकि ज़्यादा स्टूडेंट है सोल में, ठीक है। और रेगुलर में तो हर कॉलेज में मिनिमम स्टूडेंट रहता है कि जो पाँच हज़ार, छः हज़ार ऐसे ऐसे डिवाइड कर रखे हैं, किसी में ढाई हज़ार, समझ रहे हो ना। सत्तर हज़ार टोटल यूनिवर्सिटी में एडमिशन होते हैं, और वहीं सोल में अकेला ही सोल में डेढ़ लाख से ज़्यादा एडमिशन होते हैं। तो वैल्यू किसकी अधिक ज़्यादा है, तो मैं यही कहूँगा दोनों की इक्वल है, बस नॉलेज का फ़र्क है, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी में भी एडमिशन ले सकते हो। अगर आप चाहते हो कि काम करते करते डिग्री चाहिए तो सोल बेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर आपको क्लासेस नहीं जाना रेगुलर बेसिस पे, सिर्फ एग्जाम देना। बट मैं रेगुलर के अंदर वही स्टूडेंट एडमिशन लेता है जिसको जॉब वगैरह नहीं करनी है, समझ रहे हो। तो मैं तो यही कहूँगा अगर आपको काम वगैरह करना है, अपने घर वगैरह गृहस्थी चलानी है तो सोल बेस्ट है, आपको डिग्री भी मिलेगी काम करने के साथ साथ। वही रेगुलर की मैं बात करूँ, रेगुलर के अंदर आपको डेली बेसिस पे क्लास अटेंड करनी होती है, वो कंपलसरी होती है, ठीक है। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.